हेलो प्रेंट्स वेल्कम बैक टु माई चैनल रुभी आर्ट हैंड इंब्रोइडरी प्रेंट्स आज की इस वीडियो में आप देखेंगे हैंड इंब्रोइडरी का नेकलेंड पैटर्ण्स जो की कौतन ट्रेड और मोती से बनाया गया है बहुत ही खुबसुदत पैटर्ण्स है बहुत ही प्यारा प्यारा डिजाइन्स है उमिद करती हूँ आज की ये वीडियो आपको पसंद आएगी आप इस डिजाइन को अपने ड्रेश पे या कुर्टी पे या ब्लाउज पे बना सकते हैं आगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लिज सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब करने पर जो बेल आइकन आता है उसे भी प्रेश कर ले ताकि जब भी हम कोई नए वीडियो अप्लोड करें तो उसकी सुचना आपको सबसे पहले मिल सकें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें अपने फैमली और फ्रेंट के साथ सेयर करें आप वाट्सेप पे या फेस्बुक पे किसी भी सोसल साइट पे मेरे वीडियो को सेयर कर सकते हैं और हमें कमेंट करके बताएं कि आज की ये वीडियो आपको कैसा लगा तो देखते रहे हमारे आज की इस वीडियो को और इंजॉय किजिए अगर आपको हैंड इंब्रोएडरी आती है तो आप आसानी से इसमें से कोई भी डिजाइन देखकर बना सकते हैं बिल्कुल सिम्पल और इजी डिजाइन है और देखने में बहुत ही सुन्दर दिख रहा है इस वीडियो को देखकर आपको हैंड इंब्रोएडरी के नेकलाइन डिजाइन्स के नए नए आइडियाज मिलेंगे साथ ही आपको थ्रेड के कलर कॉंबिनेशन का भी आइडियाज मिलेगा किस तरह का किस कलर का थ्रेड यूज़ करें आप इस इंब्रोएडरी को कॉटन कपरे पर बना सकते हैं आप इस वीडियो को देखकर एक सिंपल कपरे से बहुत ही खुपशूरत ब्लाउज और ड्रेस या फिर कुर्ती बना कर तयार कर सकते हैं रेडि मेट की तरह रेडि मेट से भी अच्छा हो जाएगा बहुत ही खुपशूरत लगेगा इस तरह की इंब्राइडरी की ड्रेस या ब्लाउज जब हम दुकान में लेने जाते हैं तो बहुत महेंगा पड़ता हैं तो आप इस तरह से घर पे ही बहुत आसान तरीके से अपने मनपसंद का इंब्राइडरी कर सकते हैं अपने मनपसंद का डिजाइन बना सकते हैं तो मेरे चैनल पे आपको और किस तरह का डिजाइन चाहिए hand embroidery का आप मुझे comment करके बताएं मैं आपको इस design को दिखाने की पूरी कोशिस करूँगी ये देखिए बहुत ही सुन्दर दिख रहा है तो ये था हमारा आज का वीडियो मैं उमिद करती हूँ आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लेज इस वीडियो को लाइक करें अपने family और friend के साथ share करें comment करना तो बिलकुल ना भूलें तो देखते हैं मैं फिर मिलूँगी अपने next वीडियो में तब तक के लिए bye bye वीडियो देखने के लिए thank you